जिलास्पिताल के हड़ी वाड में उस समय हंगामा खड़ा हो गया जब करंट से जुलसी नविवाहिता को इलाज के लिए जिलास्पिताल में भरती कराया गया बेटी के करंट से जुलसने के खबर मिलते ही भाई पिता परिवार के लोग जलास्पिताल पहुँचे और करंट से जुलसी नविवाहिता पिंकी से घटना के जानकारी लिए पिंकी ने बताया पती आकाश ने उसे तार पकड़ कर एक तरफ रखने को कहा था उसे नहीं पता तार में करंट है जैसे ही पिंकी ने तार को उठाया उसे बिजली ने अपनी चपेट में ले लिया और वह जुलस गई जुलसी बहन से घटना के जानकारी लेने के बाद भाई और पिता ने पिंकी के पती को पकड़ लिया और जला अस्पिताल में ही जबरदस्थ हंगामा कर मौके पर मौजूद थाना मजहोला के शेत्र मानपूर नारायन पुर वाडपार्शत सरोच के पती ने बताया कि एक महापूर्वगी उसकी मौजूदगी में दोनों के बीच समझाता कराते हुई पिंकी को आकाश के साथ भीजा गया था और सुभा करंट लगा कर उसकी हत् प्रियास किया गया है जिल से पिंकी ने दिये बयान में पती पर करंट लगा कर हत्या के जाने के साजिश रचने का आरोप लगाते हुए हत्या के प्रियास का आरोप लगाया है बताया जाता है गतवर्ष चार फरवरी 2022 में दोनों की शादी हुई थी और एक तीन माहा का ल लगाते हुए पती और नंद के साथ ससरालियों के खिलाफ कारवाही की मांकी है. बच्चे कितने हैं आपके एक मेरे को मतलब पता भी नहीं था हुए थी आपकी चार फर्वरी को हुई थी इसी साल एक साल एक साल बे दिया लगार बच्चा कितना हरा आपको ? तो सम्झोता हो गया था सम्झोता हो गया था आज क्या घटना हुए आज कि पता नहीं में अगी नहीं आप लेकि पुर्ण तरफ प्रफां पर जवार पर जो लेक्ट निया तो आदमीन है को यह साइस करेंट ओव रहा तेखों लगनी सकता है उसके पूला फूला सब्सक्राव एक अब तरफ भी तो